आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा प्रश्न समाकलन का है। देखिए हमें क्या करना है, हमें under root two x square plus three x plus four d x का समाकलन करना है। तो चलिए प्रश्न को हल करते हैं। सबसे पहले क्या करेंगे, हम दिए गए समाकलन को यहाँ पर आई मानते हैं। तो आई बराबर हमें क्या मिलेगा, समाकलन under root two x square plus three x plus four d x. देखिए ये आई बराबर मिल गया हमें। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर प्रश्न को हल करने के लिए, समाकलन करने के लिए यहाँ पर हम two x square plus three x plus four जो हमें यहाँ पर द्विघात बहुपद दिया गया है, इसको हम पूर्ण वर्ग बनाने की कोशिश करेंगे और फिर यहाँ पर निश्चित समाकलन का एक सूत्र का उपयोग करेंगे, अनिश्चित समाकलन के एक सूत्र का उपयोग करेंगे। तो चलिए सबसे पहले क्या करते हैं, द्विघात बहुपद को हम पूर्ण वर्ग बनाते हैं। तो लिखेंगे हम यहाँ से आई बराबर समाकलन अंडर रूट, और देखिए यहाँ पर सबसे पहले स्टेप क्या होगा, हम टू को कॉमन ले लेंगे, दो को कॉमन लिया तो हमें क्या मिलेगा ब्रैकेट के अंदर, एक्स स्क्वायर प्लस तीन बटा दो एक्स प्लस चार बटा दो कितना हो जाएगा दो, तो यहाँ लिखेंगे दो डी एक्स, ये मिल गया। अगले स्टेप में देखिए हम क्या करते हैं, हम यहाँ पर लिखेंगे आई बराबर समाकलन, देखिए रूट टू को बाहर कर लेते हैं समाकलन को, ये अचर है, और समाकलन में हमें क्या मिलेगा, एक्स स्क्वायर प्लस तीन बटा दो एक्स, और देखिए अब हम क्या करेंगे, नौ बटा सोलह को जोड़ देंगे, प्लस दो पहले से था, और नौ बटा सोलह को घटा देंगे, ये हो गया dx लिख देते हैं यहाँ पे। देखिए नौ बटा सोलह को हमने जोड़ा है और घटाया है इसलिए है क्योंकि एक्स स्क्वायर प्लस थ्री तीन बटा दो एक्स प्लस नौ बटा सोलह ये क्या बन जाएगा, एक्स प्लस तीन बटा चार का होल स्क्वायर बन जाएगा। इसके स्थान पर हम ये लिख सकते हैं। और देखिए यदि हम यहाँ पे सोलह को एलसीएम लेंगे तो हम इसको क्या लिख देंगे, ये हो जाएगा सोलह दूनी बत्तीस, बत्तीस में से नौ घटाएंगे तो हमें क्या मिलेगा, तेईस बटा सोलह यहाँ पर आ जाएगा। तो देखिए अगले स्टेप में हम यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, हम यहाँ पर लिखेंगे आई बराबर रूट टू समाकलन, यहाँ पर क्या आ जाएगा हमारे पास अंडर रूट में x प्लस तीन बटा दो का होल स्क्वायर और प्लस देखिए तेईस बटा सोलह किस प्रकार लिख सकते हैं हम, रूट तेईस बटा चार का होल स्क्वायर डी एक्स, ये आ गया हमारे पास। अब हम क्या करेंगे, एक सूत्र का उपयोग करेंगे। हम जानते हैं कि समाकलन under root x square plus a square d x का मान किसके बराबर होता है, ये बराबर होता है एक्स बटा दो into under root x square plus a square plus a square बटा दो इंटू लॉग मापांक में x plus under root x square plus a square plus c के बराबर होता है। तो अब देखिए सूत्र की और जो हमारा आई का मान आया दोनों की तुलना करेंगे तो x प्लस तीन बटा दो क्या हो जाएगा, x हो जाएगा, और अंडर रूट तेईस बटा चार क्या हो जाएगा, a हो जाएगा। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, आई का मान ज्ञात करेंगे। तो हम क्या लिखेंगे, आई बराबर देखिए रूट टू पहले से बाहर, इसको बाहर कर लेते हैं। इंटू यहाँ पर क्या आ जाएगा, x क्या है हमारा, x है हमारा x प्लस तीन बटा चार, तो यहाँ लिखेंगे x प्लस तीन बटा चार और बटे में कितना आ जाएगा दो इंटू अंडर रूट में जो हमारा मान आया वो पूरा लिख देंगे। देखिए क्या है हमारे पास, इस पूरे को लिख देंगे। देखिए यहाँ पर तीन बटा दो नहीं, तीन बटा चार होगा, यहाँ पे ये तीन बटा चार होगा, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे तीन बटा चार। तो यहाँ से क्या मिलेगा हमें, हमें मिलेगा x प्लस तीन बटा चार का होल स्क्वायर प्लस रूट तेईस बटा चार का होल स्क्वायर प्लस यहाँ पर ए स्क्वायर बटा दो, ए क्या है, ए हमारा है रूट तेईस बटा चार, इसका होल स्क्वायर हो जाएगा बटे में दो इंटू लॉग मापांक में क्या है x, तो x क्या है x प्लस तीन बटा चार, तो यहाँ लिखेंगे x प्लस तीन बटा चार और प्लस क्या आ जाएगा हमारे पास अंडर रूट में जो मान है, फिर से हम लिखेंगे क्या है x प्लस तीन बटा चार का होल स्क्वायर प्लस रूट तेईस बटा चार का होल स्क्वायर प्लस सी। ये आगे आप चलिए इसको थोड़ा हल करते हैं। तो यहाँ से हम क्या लिख सकते हैं, i बराबर रूट टू इंटू यहाँ पर क्या आ जाएगा, इसको देखिए ये हो जाएगा x प्लस तीन बटा चार है, तो ये हो जाएगा फोर एक्स प्लस तीन और ये हो जाएगा बटा आठ इंटू यहाँ पर देखिए अंडर रूट में इसको हल करेंगे तो हमें फिर से क्या मिल जाएगा x plus x square plus तीन एक्स बटा दो प्लस दो मिल जाएगा यहाँ पर। और यहाँ पर क्या आ जाएगा हमारे पास, यहाँ पर हमें मिल जाएगा प्लस ये तेईस का स्क्वायर तेईस हो गया तो यहाँ लिखेंगे तेईस और चार का स्क्वायर सोलह, तो यहाँ पर सोलह दूनी बत्तीस, तो यहाँ लिखेंगे बत्तीस लॉग मापांक में क्या आ जाएगा x प्लस तीन बटा चार प्लस यहाँ पर भी देखिए वही चीज़ आ जाएगा, हल करेंगे तो एक्स स्क्वायर प्लस तीन बटा दो एक्स प्लस दो प्लस सी। अब देखिए क्या करेंगे, अगले स्टेप में हम ब्रैकेट के अंदर रूट टू का गुणा करेंगे तो यहाँ से हमें क्या मिलेगा, i बराबर मिलेगा i बराबर देखिए ये हो जाएगा फोर एक्स प्लस तीन बटा आठ इंटू, देखिए यहाँ पर इस जो हमें द्विघात बहुपद दिया गया था, हमने शुरुआत में यहाँ पर रूट टू कॉमन लिया था, तब हमें ये मिला था। अगर हम रूट टू का फिर से गुणा कर देंगे अंदर तो हमें जो हमें प्रश्न में बहुपद दिया गया था वो मिल जाएगा। क्या दिया गया था, हमें दिया गया था two x square plus three x plus चार, ये दिया गया था। प्लस यहाँ पर ये कितना हो जाएगा, रूट टू का गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा बत्तीस को क्या लिख सकते हैं, सोलह इंटू दो, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा तेईस बटा सोलह रूट टू इंटू लॉग मापांक में क्या आ जाएगा यहाँ पर फोर एक्स प्लस तीन बटा चार और प्लस यहाँ पर क्या आ जाएगा, यहाँ पर इसको हम लिख सकते हैं two x square plus three x plus चार बटा रूट टू प्लस सी। तो देखिए ये हमारे प्रश्न का अभिष्ट उत्तर आ गया। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।